नमस्कार किसान भाइयों, एग्रोटेक चैनल में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम बात करने जा रहे हैं स्वाधीन के बारे में। दोस्तों, स्वाधीन Excel कंपनी की fungicide है, जो कि काफ़ी अच्छा fungicide है। यह फंगस को तीन तरह से कंट्रोल करता है, स्पर्श, अंतर्प्रभावी और वापसी है। साथ ही इतना नहीं, यह Excel कंपनी का स्वाधीन phapund nashak का भी काम करता है, makadi nashak का भी काम करता है और जो पौधा में फाइटोटोनिक प्रभाव होता है उसे भी बढ़ाता है, जिससे कि पौधा जो होता है वो हरा भरा दिखाई देता है और जो Sulphur की कमी होती है उसे भी पूरा करता है। क्योंकि दोस्तों, स्वाधीन में टेबिकोनाजोल और Sulphur की मात्रा पाई गई है। उसके बाद किसान भाइयों, यह पत्तों के द्वारा दो घंटे में सोख लिया जाता है। उसके बाद बारिश का इस पर किसी प्रकार से कोई असर नहीं पड़ता है। स्वाधीन दोस्तों फाइटोटोनिक प्रभाव के साथ साथ बेहतर उपज और गुणवत्ता वाला उत्पादन देने में भी सहायता प्रदान करता है। साथ ही यह पौधे की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। उसके बाद दोस्तों यह तुरंत एक समान घुलनशील होता है और इसका जब भी हम फसल पर छिड़काव करते हैं तो हमारी त्वचा पर किसी प्रकार से कोई जलन नहीं पड़ती है। किफ़ायती और प्रभावी नियंत्रण होता है। अब बात आती है दोस्तों कि इसका फसल पर हमें कितनी मात्रा में छिड़काव करना चाहिए। इसके लिए दोस्तों आपको इसके छिड़काव की मात्रा दी गई है, वह प्रति एकड़ के हिसाब से लगभग 500 ग्राम 160 या 200 लीटर पानी मिलाकर इसका फसल पर छिड़काव किया जाता है। इसके बाद बात आती है दोस्तों कि इसका छिड़काव हमें फसल पर कब करना चाहिए। तो दोस्तों रोग के प्रारंभिक लक्षण दिखते ही इसका छिड़काव कर देना चाहिए। रोग बढ़ने या फैलने के समय किया गया उपयोग बेहतर सुरक्षा प्रदान करता है। अगर दोस्तों समस्या अगर हद से ज़्यादा हो गई है, कंट्रोल से बाहर हो गई है, उससे पहले आपको स्वाधीन का छिड़काव कर देना चाहिए, जिससे कि आपको काफ़ी अच्छा फ़ायदा मिलेगा। अब बात आती है दोस्तों कि स्वाधीन कौन-कौन सी फंगस को कंट्रोल करता है। तो दोस्तों यह चूर्णी फफूंदी यानी कि पाउडर मिल्ड्यू, उसके बाद दोस्तों जो फ्रूट रॉट आता है उसे कंट्रोल करता है, फिर उसके बाद दोस्तों यह लीफ स्पॉट को कंट्रोल करता है। इसका छिड़काव भी हम विभिन्न प्रकार की फसलों पर कर सकते हैं, जैसे कि मिर्च, अंगूर, आम, गेहूं, मटर, कद्दू, सेब और कई प्रकार की अनाज वर्गीय, फल वर्गीय और सब्जी वर्गीय फसलों पर कर सकते हैं। इसमें दोस्तों सबसे बेस्ट fungicide जो टेक्निकल है वह मिलाया गया है टेबिकोनाजोल और Sulphur. तो ये दोस्तों अगर आपके खेत में मकड़ी वाली समस्या है, मकड़ी जो इंसेक्ट है, माइट्स, माइटीसाइड का भी काम करता है। और दोस्तों जहाँ देख सकते हैं आप नीचे देख सकते हैं कि स्वाधीन मिर्च में पाउडरी मिल्ड्यू और फ्रूट रॉट को काफ़ी अच्छे से कंट्रोल करता है और सोयाबीन के लीफ स्पॉट के निवारण के लिए सिफारिश की जाती है। उसके लिए दोस्तों काफ़ी अच्छा बेस्ट है Excel कंपनी का स्वाधीन। इस तरह दोस्तों आप अपनी फसल में स्वाधीन का प्रयोग कर फसल में फंगस को तीन तरीके से मार सकते हैं। साथ ही यह हमारी फसल में तीन तरह के फ़ायदे देता है। तो मैं तो यही रिकमेंडेड करूंगा कि अगर आपके खेत में फसल में फंगस की समस्या है तो एक बार आप स्वाधीन का छिड़काव करना ही चाहिए। इस तरह दोस्तों मैं आपसे विदा लेता हूँ। उम्मीद करता हूँ किसान भाइयों मेरा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।